नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे लैपटॉप के बारे में बात करने वाले हैं जो कि अगर आपका बजट अंडर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज है तो डेफिनेटली आप लोग जो है यहाँ पे इस चीज को कंसिडर कर सकते हैं। बाय द वे, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि इस लैपटॉप को आपको जो है अभी ही अभी लेना है, बिकॉज आप लोग देख सकते हैं कि 20 से 21 जुलाई तक जो है दोस्तों प्राइम डे सेल आने वाली है, तो उस दौरान जो है ये वाला लैपटॉप जो है आप लोगों को और सस्ता देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। नाउ इसे अगर आपको और सस्ते में खरीदना है तो आप चाहें तो, अ, फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हैं, एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड का यूज करके, जहां पे आपको पांच हजार रुपए का सीधा जो है ऑफ मिल रहा है। ठीक है, तो ये तो हो गई प्राइसिंग की बात। अब बात आते हैं हम लोग मेन अपने लैपटॉप पे, क्या कुछ जो है फीचर आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे लैपटॉप का नेम निकल के आता है दोस्तों ASUS Vivobook 15 OLED। ठीक है, नाउ याद रखिए ये S15 OLED नहीं है और 15 ओ, अ, जो है Vivobook 15 और भी आपको जो है दूसरे मॉडल्स देखने को मिल जाएंगे OLED स्क्रीन के साथ में, लेकिन, अ, इसमें जो प्रोसेसर है दोस्तों वो है 13500H। ठीक है, तो ये एक मान के चलिए गेमिंग क्लास का प्रोसेसर है। बाकी दूसरे मॉडल्स में आपको भली कीमत जो है सस्ती मिल जाए, लेकिन वहां पे यू सीरीज के जो है प्रोसेसर यूज किए गए हैं, तो आपको बिल्कुल इस चीज को ध्यान में रखना है। यही वाला मॉडल लेना है जहां पे आपको थर्टीन जनरेशन का एच सीरीज प्रोसेसर मिल रहा है, 15 इंच की ओलेड पैनल आप लोगों को मिल रही है एच सीरीज प्रोसेसर के साथ में, सिक्सटीन जीबी रैम है, पांच सौ बारह जीबी की आपको एस एस डी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बाय द वे दोस्तों ये एक, अ, लूमिया ओलेड है। ठीक है, ये एक इनके लो क्लास जो, अ, कम कीमत में जो इनके लैपटॉप आते हैं ओलेड वाले, वहां पे आपको 500 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको 600 निट्स की जो है कलर ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। टेन एटी पी रेजोल्यूशन है and it's a sixty hertz OLED panel. ठीक है, तो उससे उतना कुछ ज्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। Now where does this laptop ticks all the box. सबसे पहला दोस्तों यहाँ पे आती है फैंटास्टिक स्क्रीन। ठीक है, इस प्राइस पॉइंट पे आपको जो है बहुत ही कम ऐसे लैपटॉप हैं जो कि इतनी अच्छी क्वालिटी की जो है दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो, अ, एनिमे वॉचिंग हो गया, मूवी वॉचिंग हो गया, अ, वेब सीरीज वॉचिंग हो गया, उन सब चीजों के लिए कमाल का है। तो स्टूडेंट के लिए मैं बोलूंगा बिल्कुल सही है। और क्योंकि प्रोसेसर इतना ज्यादा हैवी इन लोगों ने दिया हुआ है तो कोई भी मुश्किल से मुश्किल टास्क भी आप लोग करेंगे ना, कोई भी आप लोग जैसे कि ऑटो कैड चलाना हो, अ, एम एस ऑफिस चलाना हो, तगड़ी वाली ब्राउजिंग करनी हो, गेमिंग करनी हो, वीडियो एडिटिंग करनी हो, सब टास्क आपके जो है दोस्तों यहाँ पे प्रॉपर तरीके से हैंडल हो पाएंगे ना। बहुत सारे लोग यहाँ पे जो है दोस्तों, अ, वो कर रहे होंगे, कमेंट कर रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि भाई कोई ग्राफिक कार्ड क्यों नहीं है। तो friends let me tell you कि देखो, अगर ये एक प्रॉपर गेमिंग लैपटॉप होता, ठीक है, लाइक ये एक गेमिंग लैपटॉप की तरह अगर ये मार्केट, अ, किया जाता then, uh, it would have been necessary. ठीक है, तो उसकी अलग से एडिशनल कॉस्ट लगती, लेकिन आजकल ग्राफिक कार्ड की दोस्तों उतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, specially for the lower end task, graphic intensive task, because इसके अंदर आप लोगों को आयरिस एक्सी ग्राफिक कार्ड मिलते हैं, इंटेल की तरफ से, जो कि काफी अच्छा खासा काम करते हैं। तो 1050 या फिर 1650 तक जो है आपको आराम से परफॉर्मेंस निकाल के यहाँ पे देंगे। और इतना ही नहीं दोस्तों, इंटेल के प्रोसेसर की ऑप्टिमाइजेशन जो आप लोगों को मिलती है वो काफी बेहतरीन तरीके से जो है देखने को मिल जाती है, क्योंकि ओलेड पैनल है तो इस वजह से हो क्या रहा है, यहाँ पे बैटरी कंजप्शन भी आपका जो है यहाँ पे कम आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये, अ, चीजें इसको अच्छा बनाती हैं और ऊपर से फुली के फुली आपको मेटालिक कंस्ट्रक्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। नाउ डिस्प्ले जो है ना फ्रेंड्स, वो सिक्सटीन इज टू टेन नहीं है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, देखो एक इसका एडवांटेज ये है कि जो भी आप कंटेंट देखोगे, अ, ज्यादातर यूट्यूब का कंटेंट भी सिक्सटीन इज टू नाइन में है, मूवीज भी सिक्सटीन इज टू नाइन में है, एनिमे भी सिक्सटीन इज टू नाइन में है, तो कोई आपको ऊपर नीचे ब्लैक बार देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन, अ, अगर आपने सिक्सटीन इज टू टेन यूज किए हुए हैं लैपटॉप्स, तो आपको मालूम होगा कि ब्राउजिंग में उसमें काफी ज्यादा मजा आता है, बिकॉज वर्टिकल स्पेस काफी ज्यादा आपको वहां पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स के लिए पहली चॉइस है, वर्किंग प्रोफेशनल्स भी इसको कंसीडर यहाँ पे कर सकते हैं। मैंने बोला ना आपसे कि एक ऑल इन वन लैपटॉप, अ, जिन्हें अभी तक पता नहीं है कि उन्हें आगे जिंदगी में क्या करना है, बिकॉज देखिए स्टूडेंट्स ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर आप इसे कॉलेज में लेते हैं, ठीक है, कॉलेज में कोई भी ईयर में ले लो, कॉलेज के बाद भी जो है ये बिल्कुल आपका आराम से चलेगा। तो अगर आपका फील्ड और इंटरेस्ट कॉलेज के टाइम पे ही, अ, कोडिंग वोडिंग में जागता है तो वो भी आप लोग कर सकते हैं, कुछ डिजाइनिंग में जागता है तो वो भी आप कर सकते हैं। और अगर आप मेरे तरह वेले होते जो कि सिर्फ और सिर्फ वेब सीरीज देखना चाहता है, एनिमे देखना चाहता है दिन रात, then absolutely it's a very very visual treat to your eyes. By the way आपका क्या मानना है इस लैपटॉप के बारे में, मुझे जो है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, और दोस्तों मुझे इसी तरीके से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।